नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती, आपका मैं Sanskriti IAS प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। साथियों, आप जानते हैं कैंसर को एक लाइलाज बीमारी कहा जाता है। अब लाइलाज बीमारी क्यों? क्योंकि इसका जो खर्च आता है वो बहुत ज़्यादा आता है, सभी लोग इसको वहन नहीं कर पाते हैं, लाखों करोड़ों रुपये में खर्च आता है। और इसके बाद भी इस बात की गारंटी नहीं है कि जिस व्यक्ति को कैंसर हो गया है उसकी जान बच ही जाएगी, ठीक है। और इतने के बाद यह भी देखा जाता है कि जिस व्यक्ति को कैंसर हुआ है उस व्यक्ति के साथ साथ उसके पूरे परिजन, उसका पूरा परिवार इससे सफर करता है। और इसके बाद भी यह गारंटी नहीं होती है कि जिस व्यक्ति को कैंसर का इलाज कराया गया है, चाहे वो कीमोथेरेपी के द्वारा हो, रेडियोथेरेपी के द्वारा हो, उस व्यक्ति को कैंसर सेल दोबारा से उसके बॉडी में डेवलप नहीं होगा। संभव है कि कैंसर सेल की पुनरावृत्ति उसकी बॉडी में देखी जाए और ऐसा अधिकांशतः केस में होता है। इस चीज को लेकर के लंबे समय से शोध किया जा रहा था, Research किया जा रहा था और इस क्षेत्र में एक बहुत बड़ी सफलता मिलने की बात की गई है। और एक जो खुशखबरी वाली बात है वह है कि यह स्वदेशी है, यानी कि भारत में इसको लेकर के शोध किया गया, Research किया गया। Tata Memorial Center, ये टीएमसी जो है यह मुंबई स्थित एक अस्पताल है और यहां पर इस चीज को लेकर के एक दशक से, यानी कि कह सकते हैं पिछले 10-12 साल से इस पर बहुत सारे साइंटिस्ट Research कर रहे थे, बहुत ज्यादा पैसा खर्च हो रहा था और उसके बाद फाइनली सफलतापूर्वक कहा गया है कि इसका टेस्टिंग कर लिया गया है। सबसे अहम बात क्या है इसमें यह समझने की बात है कि जहां एक तरफ मैंने कहा कि कैंसर के इलाज में लाखों करोड़ों रुपया खर्च होता है और फिर भी इस बात की गारंटी नहीं है कि वो व्यक्ति बच ही जाएगा, वहीं दूसरी तरफ यह कहा जा रहा है कि कैंसर की जो पुनरावृत्ति है उसको रोकने के लिए अभी जो ये Research किया गया और दावा किया गया है कि यह स्वस्थ हो जाएगा व्यक्ति, आप जानते हैं इसकी कीमत कितनी है? केवल 100 रुपया के। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं। जहां आपने करोड़ों रुपया मेरे मुंह से पहले सुना होगा, वहीं मैं अब 100 रुपया कह रहा हूं, क्योंकि इसको दावा किया गया है कि केवल 100 रुपया में ये बाजार में उपलब्ध हो जाएगा, बेहद किफायती दर पे होगा। और दूसरी बात, इस पूरे प्रोसेस में फिर से गुजरने के लिए रेडियोथेरेपी या कीमोथेरेपी करने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि टैबलेट खाते ही हो जाएगा। जैसे आपको बुखार लगता होगा, आपको चोट लग जाता होगा, सर दर्द है, आप क्या कहते हैं, एक टैबलेट लेते हैं और देखते हैं कि उसमें सुधार आ रहा है आपकी तबीयत में। ठीक ऐसा ही होगा, टैबलेट खाने से कैंसर ठीक हो सकता है। आप सोचिए, तो यहाँ पर ये जो बात कही जा रही है, निश्चित तौर पे अगर ऐसा है और अभी ट्रायल में इसको कर लिया गया है सफलतापूर्वक, इसका लिए आवेदन कर दिया गया है। अब अगर मंजूरी मिल जाता है भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण से, तो जून जुलाई के महीने तक, इसी जून जुलाई के महीने तक आपको यह भारतीय बाजार में उपलब्ध भी हो जाएगा। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है, बहुत दिलचस्प बात है। कैंसर के इलाज के लिए भविष्य में जितनी भी संभावनाएं हो सकती है उसको उत्साहित करने वाला है, उसके लिए नया दरवाजा खोलने जैसा है। अब क्या पूरा प्रोसेस होता है, क्यों कैंसर का इलाज कराने के बावजूद कैंसर सेल किसी भी स्वस्थ व्यक्ति में जो कि मतलब कैंसर का सेल उसमें डेवलप हुआ, उसने कीमोथेरेपी करा लिया, अब फिर से देखा गया कि कैंसर सेल फिर से डेवलप हो रहा है, इसकी क्या वजह होती है और यह टैबलेट खाने से किस तरह से वापस से जो कैंसर का ट्यूमर डेवलप हो रहा है, कैंसर सेल बॉडी में डेवलप हो रहा है, उसको ये टैबलेट कैसे खत्म करेगा, इन सभी बातों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। यहां पर अगर देखिए, मात्र एक सौ रुपये की दवा से होगा कैंसर का इलाज और यह ट्रायल में सक्सेसफुल हो चुका है। सिर्फ ये कहने की बात या हाइपोथेटिकल कुछ प्रोसेस नहीं है, बल्कि इसको जो है धरातल पे ले आया गया है। उससे पहले आपके लिए एक सूचना है और सूचना यह है कि Sanskriti IAS विभिन्न पीसीएस कोर्सेज लॉन्च कर चुकी है, जिसके तहत यूपी पीसीएस, बीपीएससी, आरपीएससी और एमपीएससी के कोर्स को लॉन्च किया गया है। यह ऑनलाइन माध्यम से होगा। इस विषय में विस्तृत जानकारी के लिए nine triple five one two four one two four पर या फिर Sanskriti IAS के वेबसाइट पर विजिट करके विस्तृत जानकारी आप ले सकते हैं और यथाशीघ्र अपना नामांकन करा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पिछले एक दो दिन में जितने भी न्यूज़पेपर अगर आप देखे होंगे और आप अगर ध्यान से पढ़ते होंगे तो यह खबर जो है पूरी दुनिया भर में प्रमुखता से छाया रहा। देखिए क्या था, Tata Institute claim success in cancer treatment with rupees hundred tablet, मात्र एक सौ रुपया में इसको लेकर के बातें की जा रही है। अब जरा इसके प्रमुख बिंदु को देखते हैं। जैसा मैंने पहले ही भी आपको बता दिया कि Tata Memorial Center के द्वारा कैंसर के इलाज के लिए टैबलेट का जो बात कहा गया है, इस पर सौ रुपया ही खर्च आएगा, ये बात कह दिया गया था। एक दशक समय लगा है और इसका जो Research किया गया है किनके नेतृत्व में हुआ है, डॉक्टर इंद्रनील मित्रा के द्वारा। इन्होंने ही ये पूरी जानकारी जो है मीडिया के समक्ष ये रखा है। यहाँ पर नई कैंसर की दवा कैंसर को दोबारा होने से रोकेगी। जैसा मैंने पहले भी कहा कि जो व्यक्ति कीमोथेरेपी या रेडियोथेरेपी कराने के बाद स्वस्थ हो गया है, फिर से यदि, यदि उसके बॉडी में कैंसर सेल डेवलप हो जाता है तो उसी कैंसर सेल को खत्म करने के लिए यह टैबलेट काम में आएगा। अब जैसा मैंने पहले भी कहा था कि इसे जो है मंजूरी लेने के लिए आवेदन कर दिया गया है और भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के द्वारा, और मंजूरी मिल जाता है तो जून-जुलाई तक यह बाजार में उपलब्ध हो जाएगा। अब जरा इसके प्रोसेस को समझते हैं कि यह दवा जो है, यह टैबलेट जो है, फिर से यदि कैंसर हो जाता है तो उससे कैसे बचाएगी। देखिए, सबसे पहले आप समझ लीजिए कि कैंसर किसी व्यक्ति को हो गया है, कैंसर से डेवलप हो गया है उसके बॉडी में, तो फिर उसका इलाज कैसे होता है? रेडियोथेरेपी होता है या फिर कीमोथेरेपी होता है, इससे इलाज की जाती है। अब यहां पर क्या होता है कि इसके बाद, इलाज करने के बाद जो कैंसर सेल डेड हो रहा होता है, जो मरने वाली कोशिकाएं होती है, वह सेल फ्री क्रोमेटिन पार्टिकल छोड़ती है। और ये क्रोमेटिन पार्टिकल, जिसे आप क्या कहते हैं, सी एफ सी एच पी भी कहते हैं, सी एफ सी एच पी, ठीक है, या फिर इसे क्रोमोजोम का टुकड़ा कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो है ये पार्टिकल छोड़ती है। अब इसके द्वारा क्या होता है कि ये जो स्वस्थ, यहां पर जो स्वस्थ सेल जो होता है उसको ये कैंसर सेल में तब्दील कर देता है।
अब ये टैबलेट क्या करेगा, यहीं पर इसका काम आता है। ये, ये जो कैंसर सेल में तब्दील किया जा रहा है, इस टैबलेट को यहीं पर इसे खत्म करेगा कि कैंसर सेल में तब्दील नहीं होने देगा। ठीक है, यही बातें की जा रही है। देखिए, शोध अध्ययन के अनुसार शरीर में मरने वाली कैंसर कोशिकाएं कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी के बाद सेल फ्री क्रोमेटिन पार्टिकल जो छोड़ते हैं, यह पार्टिकल शरीर की स्वस्थ कोशिकाओं को कैंसर कोशिका में तब्दील करता है। डॉक्टर के अनुसार, जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि चूहों पर इसका जो है प्रयोग कर लिया गया है और वहां ये काफी सफल भी देखा गया है। इसे कहा गया है आर प्लस सी यू, ठीक है, आर प्लस सी यू यानी कि रेस्वेराट्रोल और कॉपर के साथ प्रो ऑक्सीडेंट टैबलेट इसमें लाया गया। उसके बाद क्या होता है कि आर प्लस सी यू जो है वो ऑक्सीजन रेडिकल प्रोड्यूस करता है और यही क्या करता है, ये जो क्रोमेटिन पार्टिकल जो छोड़ता है ये क्रोमेटिन पार्टिकल को नष्ट करने का काम करता है ये टैबलेट। तो इसीलिए यहां पर जो है आर प्लस सी यू के नाम से भी आपको ये पढ़ने को मिल जाएगा। यदि कहीं न्यूज़पेपर में या मैगजीन में यह देखने को मिल जाए आर प्लस सी यू, तो आपको समझ लेना है कि ये जो नई Research हुई है उसकी बात ही, इस टैबलेट की बात की जा रही है। अब क्यों खास है कैंसर की दवा, ये जो नई दवा की बात की जा रही है क्यों खास है, क्यों इसके बारे में कहा जा रहा है। सबसे पहले चीज तो मैंने ये कहा कि कैंसर की जो पुनरावृत्ति है इसमें कहा जा रहा है कि 50% तक इसमें ये कमी आ सकता है और यह अग्नाशय, फेफड़े और मुंह के कैंसर के इलाज के लिए बहुत ज़्यादा प्रभावी बताया जा रहा है। ये जो Research की टीम है साइंटिस्ट की, उनका ये कहना है। रेडियोथेरेपी और कीमोथेरेपी जैसे उपचारों के जो दुष्प्रभाव हो सकता है और उसी दुष्प्रभाव की वजह से आप जानते हैं कि कई बार जो है फिर से कैंसर सेल डेवलप होने लगता है, उसको 50% तक कम करने की बात कही गई है। दूसरी बात जो सबसे अहम है वह, जहां की मैंने पहले भी आपको कहा कि लाखों करोड़ों रुपया तक खर्च होता है, वहीं इस टैबलेट में केवल 100 रुपया आपको खर्च करना पड़ेगा। और दूसरी बात कि टैबलेट के फॉर्म में है, मार्केट में उपलब्ध हो जाएगा तो आसानी से लोग इसे ले भी पाएंगे। और सबसे अहम बात कि यहां से एक Research का दरवाजा खुलेगा, भविष्य की संभावनाएं खुल जाएगी, इस पर काफी काम और किया जा सकता है। ठीक है, वर्तमान में भारत में कैंसर की स्थिति को जरा देखते हैं। देखिए, लगातार ऐसा देखा जा रहा है कि कैंसर जो है वह बहुत सारे लोगों में डेवलप हो रहा है और भारत में ये समस्या लगातार देखी जा रही है। भारत में एक चीज और देखा जा रहा है, हालांकि ये दुनिया भर में है, कि पुरुषों के मुकाबले महिलाओं में कैंसर की बीमारी अधिक हो रही है। यदि आंकड़ों की स्थिति यहां पर देखेंगे तो 2022 का यदि आप आंकड़ा देखें तो 2022 में तकरीबन 14,13,316 ऐसे मामले आए हैं। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि इस बीमारी से पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की संख्या जो है अधिक चपेट में आ रहा है। अगर यहां पर देखेंगे तो आप यहां देख पाएंगे कि पुरुषों की जो संख्या है वह 6,91,178 है, ये दो 2022 का आंकड़ा है। वहीं यदि महिलाओं का आंकड़ा देखेंगे तो यह सात लाख बाईस हजार तक आपको देखने को मिल जाएगा। तो महिलाएं अधिक इससे चपेट में आते नजर आ रही है। 2025 तक होगा पंद्रह लाख सत्तर हजार मरीज, ये 2025 का बात कहा जा रहा है। विभिन्न सालों का यहाँ पर आंकड़ा आपको दिया गया है, महिलाओं का अलग से दिखाया गया है, पुरुषों का अलग से दिखाया गया है। अगर आप देखें 2017 की स्थिति तो यहाँ भी अगर आप देखिएगा तो छह लाख बत्तीस हजार पुरुष हैं, तो यहाँ पर छह लाख साठ हजार महिलाओं की संख्या है, कैंसर पेशेंट की संख्या की बात की जा रही है। 2018 में भी यहाँ पर छह लाख सैंतालीस हजार पुरुष तो छह लाख सतहत्तर हजार महिला है। 2019 में भी यदि अगर आप देखेंगे तो छह लाख तिरसठ हजार पुरुष हैं तो छह लाख पंचानवे हजार यहाँ पर महिला मरीज की संख्या देखने को मिलेगा। और एक चीज आप देखिए कि हर साल ये जो आंकड़ा है ओवरऑल वह बढ़ता जा रहा है। 2020 में यहाँ पर छह लाख उन्यासी हजार पुरुष तो सात लाख बारह हजार तक महिलाओं का आंकड़ा पहुंच चुका है। और 2025 तक अनुमान ये किया गया है कि तकरीबन पंद्रह लाख उनहत्तर हजार सात सौ तिरानवे मरीज कैंसर के हो सकते हैं और उसमें पुरुष की जो संख्या हो सकती है वह सात लाख तिरसठ हजार तक हो सकता है। वहीं महिलाओं की संख्या जो है कैंसर पेशेंट की वह आठ लाख से पार चला जाएगा। अब सोच सकते हैं कि ये आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है और ये भारत के संदर्भ में है। यदि वैश्विक स्तर पर बात करें तो डब्ल्यू एच ओ को लेकर के चलते हैं। डब्ल्यू एच ओ की कैंसर एजेंसी है international for research on cancer, इसने वर्ष 2022 के आंकड़े प्रस्तुत किए और इसके अनुसार कुछ बातें निकल के सामने आया। विश्व के विभिन्न देशों में दो करोड़ कैंसर के नए मामले आए, नए मामलों की बात की गई है और ये 2022 के संदर्भ में ये बताया गया पूरे वैश्विक स्तर पर। कैंसर के कारण संतानवे लाख लोगों की मृत्यु हो रही है, ये 2022 के आंकड़ा के अनुसार है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार वर्ष 2050 तक वैश्विक स्तर पर कैंसर के मरीजों की संख्या जो है वह 77% तक बढ़ने का अनुमान है। अब ये अपने आप में बहुत बड़ा उछाल है। भारत के संदर्भ में कहा गया कि 2050 तक ये आंकड़ा जो है वह यहाँ पर हमने बात किया था कि वह जो है यहाँ पर आपको 15 लाख के पार निकल जाएगा, तकरीबन 16 लाख के आसपास पहुंच जाएगा। वहीं यदि वैश्विक स्तर पर देखेंगे तो 77% तक इसमें उछाल देखा जा सकता है। यह अपने आप में बेहद चिंता का विषय है और इसीलिए मैंने कहा कि यदि ये इतना चिंता का विषय है तो इसमें एक बात यह भी शामिल है कि वे लोग जो रेडियोथेरेपी या कीमोथेरेपी करा करके अपना इलाज करा लेते हैं, कैंसर सेल उनका डेड हो जाता है, लेकिन जब वो कैंसर सेल डेड हो रहा था उसी समय वह सेल फ्री क्रोमेटिन पार्टिकल छोड़ता है और इससे क्या होता है कि जो स्वस्थ सेल होता है बॉडी का वह कैंसर सेल में तब्दील हो जाता है। तो ये जो नया टैबलेट है Tata Memorial Hospital का, इंस्टीट्यूट का, इसका ये कहना है कि ये जो हमारा टैबलेट है ये जो कैंसर सेल को तब्दील किया जाएगा इसे खत्म कर देगा, नष्ट कर देगा।
इसीलिए ये जो पूरी तरह से आंकड़ा दिखाया जा रहा है और इसको अगर अप्रूवल मिल जाता है भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के द्वारा, तो अपने आप में ये बहुत बड़ा क्रांति होगा इस क्षेत्र में। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण को जरा देखते हैं। गठन जो है खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 के तहत हुआ था। स्वायत्त वैधानिक निकाय है ये और संचालन स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। कार्य क्या-क्या होता है? मानव उपभोग के लिए पौष्टिक खाद्य पदार्थों के उत्पादन, वितरण, भंडारण, विक्रय और आयात की सुरक्षित व्यवस्था को सुनिश्चित करने का काम किया जाता है इसके द्वारा। राज्यों के जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम होते हैं उनके विभिन्न उपबंधों को लागू कराने का भी काम इस संस्था के द्वारा किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए, यह संस्था, इस संस्था के पास जो है Tata Memorial Center ने इस टैबलेट को अप्रूव करने के लिए आवेदन दे दिया है। अब यह संस्था इसकी जांच करेगी, जैसा कि मैंने इसके कार्य में बताया, और अगर सही पाया गया तो इसको मंजूरी दे दिया जाएगा। मंजूरी मिलने के बाद Tata Memorial Center इसको मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करेगी और ऐसा कहा जा रहा है कि वो पूरी तरह से सेंटर जो है तैयार है। जैसे ही यहाँ पर भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के द्वारा अप्रूवल मिलता है, मार्केट के लिए इसे ओपन कर दिया जाएगा और इसी साल जून-जुलाई में मार्केट में आम लोगों के लिए उपलब्ध हो जाएगा केवल सौ रुपया के किफायती दर पे। तो निश्चित तौर पर ये एक क्षेत्र में बहुत बड़ा क्रांति है। इसमें लेटेस्ट अपडेट आने बाकी होंगे, तो आप इस पर नजर बनाए रखिएगा। प्रीलिम्स का समय है और स्वास्थ्य को लेकर के, बायोटेक को लेकर के प्रीलिम्स में देखेंगे UPSC का झुकाव ज्यादा होता है, तो इस संदर्भ में कुछ प्रश्न आपसे किया जा सकता है। संभव है इसको जो Tata Memorial Center का Research है इसे ना पूछ करके आपसे Cancer cell के बारे में कुछ पूछ ले और इसके बाकी जो इलाज के प्रोसेस वगैरह होते हैं, जैसे कार टी सेल थेरेपी होता है, इसके बारे में पूछ ले। तो कुछ भी इसके संदर्भ में पूछे, लेकिन कैंसर के बारे में आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा। यहाँ पर एक प्रश्न है जो कि प्रीलिम्स के स्तर का है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही आपको ढूंढना है। मुंबई में स्थित Tata Memorial Center ने कैंसर के इलाज के लिए एक दवा विकसित की है। दूसरा, इस दवा से कैंसर की पुनरावृत्ति को रोका जा सकता है। जो सही है उसको आपको चुनना है दो स्टेटमेंट में से, और यहाँ पर चार विकल्प दिया गया है। जो भी विकल्प आपको सही लगे उसका चयन करके कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। क्या आपको लगता है कि Tata Memorial Center के द्वारा सौ रुपये में कैंसर की पुनरावृत्ति को रोकने के लिए जो ये टैबलेट डेवलप किया गया है, इससे कैंसर के क्षेत्र में, इसके इलाज के क्षेत्र में एक क्रांतिकारी बदलाव आएगा? इस विषय में आप क्या सोचते हैं? अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यदि आपके घर परिवार जानने वाले में कोई कैंसर के पेशेंट हैं और वो किस तरह से इन सब चीज़ों से जूझ रहे हैं, तो उन्हें भी यह जानकारी उन तक आप पहुंचाएं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के लेक्चर में हमने जितने भी मुद्दों पर बात की है वह आपके लिए काफ़ी लाभकारी सिद्ध होगा। मिलते हैं दूसरे लेक्चर में, अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.